नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब के ज्ञान चक्षु चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस ऑडियो में हम सिकलिंग नामक रोग के विषय में जानकारी देने जा रहे हैं। बड़ा जटिल रोग है दोस्तों। सिकलिंग क्या है इसके विषय में बताते हैं। यह लाल रक्त कणिकाओं से संबंधित रोग है दोस्तों। सामान्यतः लाल रक्त कणिकाएँ जो होती हैं वो तस्तरी के आकार की होती हैं, प्लेट्स वगैरह होते हैं वैसे आकार की होती हैं। लेकिन इस बीमारी में रक्तकण हंसिए जो फसल काटने में दराती के बोले जाते हैं ना, दराती क्षेत्रीय भाषा में हमारे यहाँ दराती बोलते हैं, हंसिया के आकार के हो जाते हैं, जिसकी वजह से लचीले कम होते हैं और रक्त कोशिकाएं एक दूसरे से चिपक जाती हैं और रक्त वाहिनियों में खून का बहाव कम हो जाता है, जिसकी वजह से तेज़ दर्द, संक्रमण और अंगों को नुकसान पहुंच सकता है। सिकलिंग के कारण क्या है दोस्तों? ये एक अनुवांशिक बीमारी है। अगर किसी के माता पिता दोनों में से एक के भी प्रभावित जीन मिलते हैं तो उसे यह तकलीफ हो सकती है। सिकलिंग ट्रेट क्या है दोस्तों, इस पर बात बात करते हैं। अगर एक ही जीन सिकलिंग से प्रभावित होता है तो इसे सिकलिंग ट्रेट कहते हैं। इन्हें कोई तकलीफ नहीं होती है, लेकिन इनसे सिकलिंग के जीन इनके बच्चों में जा सकते हैं। सिकलिंग के लक्षण क्या हैं, इस पर बात करते हैं। सिकलिंग की बीमारी में तकलीफ, खून की कमी, एनीमिया और दर्द होता है। एनीमिया के लक्षण क्या हैं दोस्तों? सांस फूलना, चक्कर आना, सर दर्द, हाथ और पाँव में ठंडापन, छाती में दर्द, दर्द से संबंधित तकलीफ़ें जिनमें अचानक से पूरे शरीर में तेज़ दर्द। इस बीमारी से ग्रसित व्यक्ति को सिकलिंग से तकलीफ एक साल में कई बार हो सकती है दोस्तों, जिसके प्रमुख लक्षण हैं छाती में तेज़ दर्द होना दर्द होना, हाथ पाँव में सूजन पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में, और अचानक तिल्ली का बढ़ना, बार बार संक्रमण, शारीरिक विकास में बाधा, पक्षाघात, लकवा जिसको बोलते हैं और अधरंग अधरंग भी बोलते हैं, पित्त की थैली में पथरी, पाँव पाँव में घाव का हो जाना। सिकलिंग बीमारी का पता कैसे चले दोस्तों? कुछ विशेष प्रकार के खून जांच करने से इस बीमारी का पता लग जाता है। इस जांच के बाद आप बहुत हद तक बीमारी की तकलीफ से बच सकते हैं, दर्द से आपको राहत मिल सकती है, संक्रमण और पक्षाघात से बचाव हो सकता है, आंखों की सुरक्षा हो सकती है। सिकलिंग से बचाव के लिए आपको क्या करना चाहिए? फोलिक एसिड विटामिन का सेवन करना चाहिए। दो से पाँच साल की आयु के दौरान पेनिसिलिन का सेवन करना चाहिए। संक्रमण से सुरक्षा के लिए नियमित टीकाकरण करवाना चाहिए। बीच बीच में ज़रूरत के अनुसार रक्त चढ़ाना चाहिए और शादी के पूर्व लड़के तथा लड़की की सिकलिंग की जांच करवानी चाहिए, विवाह बाद में करना चाहिए दोस्तों। तो ये जो सिकलिंग के बचाव के लिए उपाय बताइए, सारे डॉक्टर्स की देखरेख में हो तो ज़्यादा अच्छा है।
और ये बीमारी जो है बड़ी विकट है, इसलिए इसके विषय में जानकारी जो है वही इसके लिए बचाव है। तो सिकलिंग के बारे में जानकारी आप प्राप्त किए हैं, आपको और अधिक जानकारी हो तो आप टिप्पणी में लिखें और इस जानकारी को आप अपने जानकारों को शेयर करें। धन्यवाद। ओम।